So hello everyone, this is doctor Vishal Johari. अभी आप देख रहे हैं MBBS मतलब Johari MBBS, और ये जो है अपनी बायोकेमिस्ट्री की सेवन डे सीरीज है, जिसके अंदर आज हम डे टू स्टार्ट करने वाले हैं अपने लिपिड से। मैं ऑलरेडी डे वन में जो है मैं आपको पूरा कार्बोहाइड्रेट पढ़ा चुका हूँ, कार्बोहाइड्रेट, उसका मेटाबॉलिज्म और सारे एंजाइम्स मैं पढ़ा चुका हूँ। आज से अपन डे टू में पढ़ने वाले हैं लिपिड और लिपिड का मेटाबॉलिज्म, फिर अपन आगे पढ़ेंगे। मैं मेटाबॉलिज्म ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ, लिंक आई बटन में मिल जाएगा, तुम वो जाके देख सकते हो। तो देखो, लिपिड पढ़ने से पहले अपन को यह समझना पड़ेगा कि लिपिड बनता कैसे है। और देखो, लिपिड जो है वो अपना बनता है फैटी एसिड से। तो आज के वीडियो में मैं आपको पूरा फैटी एसिड और एसेंशियल फैटी एसिड बताने वाला हूँ। और देखो, उससे पहले अगर आप मेरा ये चिकना चेहरा देख रहे हो तो बिल्कुल आप समझ गए होंगे, जी हाँ, अभी मेरे प्रैक्टिकल जो है एंड हुए हैं, कल मेरे प्रैक्टिकल था। और यार मैं बताऊं, इंसान दो ही दिन सबसे बुरा दिखता है, एक तो अपने आधार कार्ड वाली फोटो में, दूसरा ना प्रैक्टिकल वाले दिन में।
साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे।
तो यार पता नहीं लोगों को क्या मजा आता है कि तो क्लीन शेव करो तभी हम आपको मार्क्स देंगे। मतलब ये लड़कों का बहुत बड़ा दुख है, जो अभी तुम जब प्रैक्टिकल दोगे तब तुम्हें समझ में आएगा फर्स्ट ईयर में। और फर्स्ट ईयर में तो वैसे ही क्लीन शेव होते हैं बच्चे। बट यार कोई बात नहीं, the show must go on, practical हो या ना हो, मैं आपके लिए वीडियो बनाना नहीं छोड़ूंगा। क्योंकि क्या होता है ना, मेरा एक ही टारगेट है कि फिजियोलॉजी मुझे स्टार्ट करना है जल्द से जल्द, बायोकेमिस्ट्री एंड करके, क्योंकि फर्स्ट ईयर के एग्जाम भी आ रहे हैं। सो बिना टाइम वेस्ट करे अपन शुरुआत करते हैं आज के टॉपिक है, जो कि अपना है फैटी एसिड। अब देखो, फैटी एसिड जो होता है ना, वो दो चीजों से मिलके बनता है, एक अपना कार्बोक्सिलिक एसिड और दूसरा अपना हाइड्रोकार्बन। यहाँ पे लिखा भी हुआ है तो फैटी एसिड जो है, यहाँ पे आपके लिए पेंसिल ले लेता हूँ फर्स्ट। देखो, फैटी एसिड जो है वो अपना कार्बोक्सिलिक ग्रुप और अपना हाइड्रोकार्बन से मिलके बनता है। अब बोलोगे सर आप कार्बोक्सिलिक ग्रुप क्या होता है? देखो, ये जो तुम स्ट्रक्चर देख रहे हो ना, ये पूरा अपना एक फैटी एसिड का स्ट्रक्चर है। इसके शुरुआत में आप ये देखो इस तरीके से सी डब्ल्यू एच लगा, ये अपना क्या है, कार्बोक्सिलिक ग्रुप है, इसको कार्बोक्सिलिक एसिड बोलते हैं, ये वो वाला ग्रुप है। जब इसके साथ जब ना हाइड्रोकार्बन लगाओ, हाइड्रोकार्बन क्या होता है अपना सी एच, मतलब मैं आपको यहाँ बता भी देता हूँ, ये सी एच थ्री मैंने लगाया। अगर अपने कार्बोक्सिलिक एसिड के साथ अगर इस तरीके से हाइड्रोकार्बन लगा हो और ये हाइड्रोकार्बन डैश डैश करके और हाइड्रोकार्बन इससे अटैच हो, तो इसको अपन बोलते हैं अपना फैटी एसिड। तो आपको समझ में आ गया होगा फैटी एसिड किससे बनता है। फैटी एसिड अपना बनता है कार्बोक्सिलिक ग्रुप से, जिसके अंदर अपना लगा रहता है हाइड्रोकार्बन की एक लॉन्ग चेन। मैं आपको ना इसको और फर्दर डिटेल में स्ट्रक्चर समझा भी देता हूं ताकि तुम्हें और से समझ में आए। तो देखो, तुम यहाँ पे देख सकते हो ये वाले स्ट्रक्चर में, यहाँ पे अपना स्टार्टिंग में अपना कार्बोक्सिलिक एसिड लगा हुआ है और उसके बाद अपना पूरा हाइड्रोकार्बन लगा हुआ है, तो ये अपना पूरा अपना एक हो गया फैटी एसिड। तो अभी मैं आपको बताता हूँ फिर फैटी एसिड कितने प्रकार के होते हैं, कि देखो फैटी एसिड कितने टाइप के होते हैं। अब मेनली ना ये बॉन्ड पे डिपेंड रहता है। अब तुम ये वाला स्ट्रक्चर देखो, यहाँ पे आपको कोई भी डबल बॉन्ड दिख रहा है। देखो कार्बोक्सिलिक एसिड के अलावा जो अपना हाइड्रोकार्बन है उसमें कोई भी आपको डबल बॉन्ड दिख रहा है, आपको नहीं दिख रहा होगा। अगर अपने फैटी एसिड में डबल बॉन्ड प्रेजेंट ना हो, सिर्फ सिंगल बॉन्ड हो, इसको अपन ऐसा भी बोल सकते हैं कि मैक्सिमम हाइड्रोजन एटम हो। जाहिर सी बात है अगर डबल बॉन्ड लग जाएगा इसके बीच में तो एक हाइड्रोजन कम हो जाएगा। तो इसको हम इस तरीके से बोलते हैं कि अगर अपने मैक्सिमम हाइड्रोजन एटम लगे हो या फिर अपना पूरा सिंगल बॉन्ड हो, डबल बॉन्ड ना हो, उस कंडीशन को अपन बोलते हैं सैचुरेटेड फैटी एसिड। मैं एक बार और आपको समझा देता हूं, ठीक है। तो यहां मुझे चेंज करना पड़ेगा। तो याद रखना अगर अपना डबल बॉन्ड प्रेजेंट नहीं हुआ तो उसे अपन बोलते हैं सैचुरेटेड फैटी एसिड। और अगर अपने जो लॉन्ग चेन जो होती है फैटी एसिड, उसमें आप देखो यहाँ पे डबल बॉन्ड प्रेजेंट है। अगर अपना फैटी एसिड में डबल बॉन्ड प्रेजेंट है तो उसे अपन बोलते हैं अनसैचुरेटेड फैटी एसिड। तो फैटी एसिड दो तरीके के हो गए अपने, सैचुरेटेड सिंगल बॉन्ड के, डबल बॉन्ड के अपने अनसैचुरेटेड। अब जो अनसैचुरेटेड जो है ना, फर्दर उसको दो पार्ट में और डिवाइड अपन करते हैं, एक मोनो अनसैचुरेटेड और पॉली अनसैचुरेटेड। तो यार देखो तुम ना बिल्कुल भी तकलीफ मत लो, मैं तुम्हें सारी चीजें बताता हूं। तो देखो यहाँ पे तुम अगर याद रखना अपना पूरा जो फैटी एसिड है अगर उसमें एक डबल बॉन्ड प्रेजेंट होगा तो उसे अपन बोलेंगे मोनो अनसैचुरेटेड फैटी एसिड। इसको अपन जो है क्या बोलते हैं, मोनो अनसैचुरेटेड फैटी एसिड, ठीक है। तो याद रखना तुम यहाँ पे एक ही फैटी एसिड दिख रहा है, मोनो का मतलब भी होता है वन। फिर याद रखना अगर एक से ज्यादा प्रेजेंट हो, जो कि नीचे स्ट्रक्चर में देखो एक यहाँ पे प्रेजेंट है और एक यहाँ पे प्रेजेंट है, अगर एक से ज्यादा डबल बॉन्ड प्रेजेंट हो तो उसको अपन बोलते हैं पॉली अनसैचुरेटेड फैटी एसिड या फिर मुफा। यहाँ पे पी फॉर पॉली है, you for unsaturated है, यहाँ पे एफ फॉर फैटी और ए फॉर एसिड, तो इसको बोलते हैं मुफा। तो याद रखना अगर अपनी बॉडी के अंदर फैटी एसिड में एक से ज्यादा डबल बॉन्ड हो तो अपन बोलते हैं पॉली अनसैचुरेटेड, अगर एक बॉन्ड प्रेजेंट हो तो अपन बोलते हैं मोनो अनसैचुरेटेड फैटी एसिड। देखो अब मैं तुम्हें कंसेप्ट बताने वाला हूँ एसेंशियल फैटी एसिड का, जो कि यूनिवर्सिटी में पूछा भी जाता है। तो अपना क्या होता है ना, बॉडी के अंदर कुछ अपने फैटी एसिड अपनी बॉडी खुद बना लेती है और कुछ फैटी एसिड जो होता है ना अपनी बॉडी बना नहीं पाती। अब जो फैटी एसिड अपनी बॉडी में बन नहीं रहे, अपन को उसको डाइट के फॉर्म में लेना पड़ता है, वो अपने लिए असेंशियल हो जाते हैं लेना, उन्हें अपन बोल देते हैं एसेंशियल फैटी एसिड। ये बहुत ही ईजी है, जाहिर सी बात है अगर जो फैटी एसिड अपनी बॉडी में नहीं ले रहा वो अपन डाइट के फॉर्म में लेंगे, उन्हें अपन बोलेंगे एसेंशियल फैटी एसिड। मेनली मैं आपको बताऊं जो पूफा जो होता है पॉली अनसैचुरेटेड फैटी एसिड, वो मेनली अपनी बॉडी नहीं बनाती। अब क्यों नहीं बनाती, क्या होता है ना, जाहिर सी बात है फैटी एसिड को बनाने के लिए चाहिए रहते हैं अपने एंजाइम। अब याद रखना डबल बॉन्ड के लिए जब जब अपना फैटी एसिड बनता है उसके अंदर बहुत सारे कार्बन एटम लग जाते हैं। अगर एक कार्बन एटम नौ या दस से ज्यादा लग जाए तो उसमें अपन फिर डबल बॉन्ड नहीं लगा पाते, क्योंकि अपने बॉडी के अंदर वो वाला एंजाइम प्रेजेंट नहीं है जो कि अपने नौ या दस कार्बन पे डबल बॉन्ड लगा पाए। तो इसलिए अपन क्या करते हैं, जो पूफा जो होता है वो अपन को डाइट के फॉर्म में भी लेना पड़ता है। मैं तुम्हें ना इसके एग्जाम्पल भी बता देता हूँ। क्या एग्जाम्पल जब देखेंगे ना तो तुम्हें और अच्छे से सारी चीजें समझ में आ जाएंगी। तो यहाँ पे देखो, तो यहाँ मैंने लिख भी रखा है आपके लिए, तो एसेंशियल फैटी एसिड जो होते हैं वो अपने होते हैं पॉली अनसैचुरेटेड फैटी एसिड, मतलब एक से ज्यादा डबल बॉन्ड वाले। इसके अंदर अपना लिनोनिक एसिड, लिनोलेनिक एसिड और एक अपना एरेकिडोनिक एसिड, ये तीन एग्जाम्पल। तो डायरेक्ट आपको ना एमसीक्यू में पूछा जाता है कि which the following is the example of fatty acid, तो ये तीनों दिए रहेंगे, लिखा रहेगा all of this, all of this में टिक कर देना। Which the following is not essential, तो तीन नाम ये लिखे रहेंगे, चौथा कोई और सा होगा। तो आपको इस तरीके से ना एमसीक्यू में बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं इसके तीन एग्जाम्पल। देन फिर बात आती है कि मान लो सर मैं तो बड़ा ही बटबाज आदमी, मतलब तुम क्या सोच रहे हो कि मैं बहुत बटबाज बन जाऊंगा, मैं क्या करूंगा, मैं जो है एसेंशियल फैटी एसिड लूंगा नहीं। तो बेटा ये गलती मत करना, अगर तुम एसेंशियल फैटी एसिड नहीं लोगे ना तो बहुत सारी बीमारियां हो जाती हैं। कि मोस्ट कॉमन बीमारी जो है वो है अपनी फायरोडर्मा। अब जो फायरोडर्मा जो है उसके अंदर क्या होता है, उसके अंदर मेनली स्किन जो है उसके अंदर फॉलिकल्स आ जाते हैं। मैं साइड में एग्जांपल दिखाऊं, ये अपना एल्बो है, एल्बो को तुम देखो ध्यान से, इस तरीके से आपके यहाँ पे दाने दाने बन गए, इस तरीके से फॉलिकल आपके बन चुके हैं। ये क्या है, ये अपनी फायरोडर्मा। ये क्यों होता है, जब अपन एसेंशियल फैटी एसिड नहीं लेते हैं। तो यहाँ पे लिखा भी हुआ है फायरोडर्मा किसके साथ एसोसिएटेड है, विटामिन ए की डेफिशिएंसी के साथ, सीवियर माल न्यूट्रिशन के साथ, विटामिन ए और बी की डेफिशिएंसी के साथ, और अपना एसेंशियल फैटी एसिड की डेफिशिएंसी के साथ। इन चार चीज की डेफिशिएंसी के साथ जो है अपनी बॉडी के अंदर जो है फायरोडर्मा हो जाता है। तो आप सबको पता है आपने तो नेक्स्ट एग्जाम होने वाला है, तो नेक्स्ट एग्जाम में जो है थ्योरी में ज्यादा से ज्यादा क्लिनिकल आपको पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि क्लिनिकल पूछे जाएंगे। दैट इज वाई मैं पूरी सीरीज में आपको क्लिनिकल भी बताता जाऊंगा। और ये जो मेरे सारे नोट्स है ना, उनका नाम है बायोकेमिस्ट्री इन 7 डे, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उस लिंक पे जाऊंगा ना तुम्हें सारे मेरे नोट्स मिल जाएंगे। उन नोट्स में ना एडिशनल क्लिनिकल के पॉइंट्स लिखे हुए हैं, जो मैं यहाँ नोट्स दिखाता हूँ और जो बुक है वो दोनों अलग अलग हैं, तो वो तुम परचेज कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा। अब बात आती है सर यूनिवर्सिटी में उसको किस तरीके से लिख के आना है। तो देखो यार यूनिवर्सिटी में क्या होता है ना, मेनली फोस्फोलिपिड आता है। यूनिवर्सिटी में 5 नंबर में आपको फोस्फोलिपिड लिखने के लिए आता है कि व्हाट इज फोस्फोलिपिड, तो वो जो है अपन नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। बट उससे पहले अगर मान लो एसेंशियल फैटी एसिड लिखने को आगे तुम क्या करोगे, तो एसेंशियल फैटी एसिड कभी लिखने के लिए आए ना तो सबसे पहले आपको लिखने पड़ते हैं एग्जाम्पल्स। मैं तुम्हें ना मेरी थ्योरी दिखाता हूँ और ये सारे नोट्स जो हैं यार मैं दोबारा बताता हूँ, डिस्क्रिप्शन पर लिंक है, वहां पर तुम्हें मिल जाएंगे ये ये ना, और एडिट नोट्स है मेरे, उसके अंदर फर्दर और मैंने क्लिनिकल एनाटॉमी डाली हुई है। और इनकी खास बात बताऊं कि वन पेपर फ्लो चार्ट है, आप देखो मतलब एक पेज में सारी थ्योरी, फ्लो चार्ट सब कंप्लीट हो जाता है। तो शॉर्ट Revision के लिए वन ऑफ द बेस्ट चीज है। तो यूनिवर्सिटी एग्जाम में अगर आप कभी एसेंशियल फैटी एसिड लिखने के लिए आ गया ना, तो सबसे पहले आपको फैटी एसिड लिखना पड़ेगा। तो सबसे पहले आप फैटी एसिड की हेडिंग डालना, उसके अंदर आप पूरा डेफिनेशन लिखना कि फैटी एसिड क्या होता है, कार्बोलिक एसिड के साथ जब हाइड्रोकार्बन लगाओ उसको फैटी एसिड बोलते हैं। देन फिर आप इसको टाइप लिखने पड़ेंगे सैचुरेटेड, फिर आपको लिखना पड़ेगा अनसैचुरेटेड, फिर मोनो अनसैचुरेटेड, पॉली अनसैचुरेटेड, उसके टाइप लिख देना। देन फिर आप हेडिंग डालना एसेंशियल फैटी एसिड की, उसकी डेफिनेशन लिखना कि कुछ फैटी एसिड वही जो अपनी बॉडी नहीं बनाती, बाहर से लेना पड़ता है, डेफिनेशन डाल के इनके सारे एग्जाम्पल लिख देना।
फिर अपन को लिखना पड़ता है कि बायोकेमिकल बेसिस ऑफ असेंशियलिटी, मतलब मेनली अपनी बॉडी के अंदर असेंशियल क्यों है। तो बायोकेमिस्ट्री बेसिस जो होता है ना असेंशियलिटी के, वो बताता हूँ कि ये असेंशियल क्यों होते हैं। पहले तो डाइट अपनी बॉडी में नहीं बन रहे, क्यों नहीं बन रहे मैंने आपको एक्सप्लेन भी करा था, क्योंकि ह्यूमन बॉडी में ना अपना वो वाला एंजाइम नहीं होता जो कि अपना डबल बॉन्ड इंट्रोड्यूस कर पाए 9 या 10 कार्बन के बाद, ठीक है, इसलिए अपन को वो लेना पड़ता है। उनके फंक्शन क्या है, सो मेनली जो सेल मेम्ब्रेन जो होता है ना उसका वो स्ट्रक्चर बनाती है। याद रखना फैटी एसिड आपको पता है ना, लिपिड जो फैटी एसिड क्या है आगे जाके लिपिड बनाएगा, लिपिड से क्या बनता है सेल मेम्ब्रेन, तो सेल मेम्ब्रेन का स्ट्रक्चर फंक्शन फैटी एसिड बनाता है। कोलेस्ट्रॉल के ट्रांसपोर्ट में ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। उसके बाद फॉर्मेशन ऑफ लिपोप्रोटीन, ये लिपोप्रोटीन बनाता है। उसके बाद प्रिवेंट फैटी लिवर, ये फैटी लिवर को भी प्रिवेंट कर जाता है। उसके अलावा मैंने आपको बताया इसके कारण क्या हो जाएगा, फाइनोडर्मा नाम से आपको ना डिसीज हो जाएगी, जिसको अपन टोड स्किन में बोलते हैं। जब टोड आपने देखा होगा ना जानवर, तो टोड की स्किन जैसी आपकी स्किन हो जाती है। तो अगर आप चाहते नहीं हो कि टोड की स्किन जैसी आपकी स्किन हो, तो यार एसेंशियल फैटी एसिड खाया करो, डाइट में लिया करो। तो ये सारी चीजें ना मैंने आपको बता दी कि यूनिवर्सिटी में भी कैसे लिखना है। नेक्स्ट वीडियो लिपिड के क्लासिफिकेशन पे होने वाली है, उस वीडियो को मिस मत करना, लिंक आई बटन पे दे दूंगा। और मेक श्योर कि आप सब्सक्राइब करा करो, बिकॉज मैं इसी तरीके से सारी वीडियो लाता रहता हूँ। और कुछ दिनों के लिए जो मेरा फेस है ना उसको इग्नोर करना, बिकॉज देखो ये तो घर की खेती है, दोबारा आ जाएगी। तो thanks for watching and keep learning.